नमस्कार जेहिन मैं वो रॉनक स्क्रीन वाला पे वेलकम स्वाग है छोटी दिवाली ये बहुत बहुत शुब कामना है और अगर आप सल्मान खान के फैन है तो आपको मूवी रिलीज की एडवांस में मुबारक बार क्योंके देखो सल्लू भाई के जो फैन होते न कि वहार नहीं मनाते फिल्मे मनाते हैं फिल्मे भाई पहले इद में फिल्म लेकर आते थे तो उनके लिए इद बेस्ट थी अब भाई दिवाली पर पिच्चर लेकर आ रहे हैं तो दिवाली बेस्ट है अगले साल क्रिस्मस पर युग में जी रहे हैं इस युग की दिक्कत यह है कि अब हर चीज this versus that हो गई है यानि हमें compare करने की आदत पड़ गई है Bollywood में ये trend पहली भी था लेकिन अब social media के आने के बाद तो आप दो actor के एक साथ fan हो ही नहीं सकते एक का fan होकर आपको दूसरे का दुश्मन बनना पड़ता है ऐसा लगता है तभी आप fan के लिए eligible होंगे है की ने पठान की case में भी ऐसा ही हुआ जब शारूख खान ने बहतरीन comeback करते हुए इंडस्ट्री को अब तक की सबसे बड़ी picture दी तो सामने सल्मान भाई के fans ने इसका credit सल्मान खान के cameo को दे दिया शारूख के fans भी कहां पीछे रहने वाले थे जवान के hit होने के बाद उन्होंने कहा कि इसमें तो tiger के ability भी नहीं दिखाई दी लेकिन film ने पठान को भी पीछे छोड़ दिया अब शारूख खान के fans इस आड़ में बैठें कि tiger release हो और उसके hit होने के बाद सल्मान भाई के fans को निशाने पर लें और ये बोलें कि film इसले hit होई क्योंकि इसमें पठान का cameo था लेकिन ये fan war तो भी है film release होने से पहले ही छिड़ चुकी है असल में हुआ ये कि कल रात तक देश के तीन बड़े cinema national chain जो advance ticket की booking का आंकड़ा निकालते हैं उनके इसाफ से tiger 3 की 191,000 191,000 advance ticket book हो गई है अब ये number तो बहुत बढ़ी है और film का अच्छा खासा opening ये लेने को तयार है लेकिन जैसा कि मैंने कहा अब comparison का जमाना है तो SR के fans ने tiger 3 की advance booking को पठान और जवान की advance booking से compare करना शुरू कर दिया आपको बताते हैं कि इंडिन सिनेमा के तिहास में जवान अब तक की सबसे ज़ाधा advance ticket बेच चुकी है फिल्म रिलीज होने से पहले जवान ने 5,57,000 ticket इन तीन बड़े multiplex chain में बेची थी पठान ने भी release से पहले 5,56,000 ticket बेच दिये थे उसलिए आज से दिखा जाए तो वैसे तो tiger release में अभी एक दिन बाकी है और आज भी कुछ advance ticket बुक होंगे लेकिन शायद यह आंकडा 2,00,000 से उपर पहुंच जाए जवान और पठान का तो आधा ही रहेगा है कि नहीं बस इसी बात को लेकर अल्ला मचा हुआ है कि फिल्म सूपर इर तो हो जाए लेकिन जवान और पठान को पीछ नहीं कर पाए बसे आपको बता दे कि संडे के दिन release होने वाली tiger 3 अब तक की सबसे बड़ी film है इससे पहले कोई भी बड़ी film संडे के दिन release नहीं होती है लेकिन यशराज ने इस फिल्म को संडे के दिन release करने का फैसला किया है कल दिवाली भी है शाम के वक्त में लोग पूजा और पार्टी में बीजी रहेंगे इसलिए शाम के शोग खाली दिखाई दे रहें कई trade analyst इसको खराब strategy मान रहें लेकिन सल्मान भाई की भी दिक्कत है अगर Friday को release करते तो धन 13 सब चोटी दिवाली में शॉपिंग की वज़े से फिल्म की collection अफेक्ट होती और अगर अगर अगले Friday करते तो पूरा दिवाली का तिवहार निकल जाता है इसलिए अगर आप सल्मान खान के fan हैं तो कल के collection से जादा उमीद मत लगाईए परसों से फिल्म का collection आपको बहतर होता दिखेगा लेकिन जैसा कि नियम बन रहा है कि opening day का collection लोग show off करते है उस मामले में सल्मान खान शारुक से पीछे हो जाएंगे ऐसा दिख रहा है और अगले दो दिन ट्विटर पर आप विभिन्द प्रकार के trends देखेंगे देखे, comparison में तो नहीं जाना चाहिए और किसी भी film की success सफलता उसकी कमाई से तो बिल्कुल मत आंकी है ऐसा personally मेरा मानना है आपका जो भी मानना है comment box में लिख देना क्या लगता है, Tiger 3 versus जवान इन पठान में कौन बाजी मारेगा शारुक के fans जादा हैं हमारे comment box में या सल्मान के, यह हम comment में पढ़ेंगे तो बताएंगे बाकी कल पिचर देखने के बाद सबसे पहले रिव्यू लेकर स्क्रीन वाला पे ही आएंगे चैनल सब्सक्राइब करके जाना, फेस्बूक पी देखे तो पेज को लाइक करना थैंक्यू पॉचिंग, जल्दी मिलते हैं, जैहिन